दोस्तों, अगर आपके फ़ोन में व्हाट्सएप पर कोई भी पीडीएफ फ़ाइल जो है वो सेंड नहीं हो रही है तो आप इसको कैसे फिक्स करेंगे आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। तो फॉर एग्जांपल यहाँ पे हम व्हाट्सएप ओपन करके आपको दिखाते हैं। ये आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने एक पीडीएफ सेंड किया है और हम इस पर क्लिक करते हैं तो ये ऐसे ही बस चलता रहता है और यहाँ पे सेंड नहीं हो रहा है। या फिर देखिए आप देख सकते हैं यहाँ पे सेंड नहीं हुआ, फिर से वैसे ही बन गया, फिर से क्लिक करेंगे फिर से नहीं सेंड होगा। या फिर अगर आप पीडीएफ फाइल सेलेक्ट ही नहीं कर पा रहे हैं, आप जब डॉक्यूमेंट्स पे क्लिक करते हैं तो आपको कुछ इस टाइप से दिखाता है। तो कोई भी प्रॉब्लम आ रही है तो आपको करना क्या है, अगर आपके में पीडीएफ फाइल सेलेक्ट हो रही है बट सेंड नहीं हो रही है तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो आपको ये इंश्योर कर लेना है कि आपका नेट सही है, मतलब नेट स्पीड आ रही है। अगर नेट ही नहीं चल रहा होगा तो फिर पीडीएफ फाइल तो वैसे ही सेंड नहीं होगी, पीडीएफ क्या फोटो या फिर वीडियो भी नहीं सेंड होंगे। तो आपको एक बार अपने फ़ोन में जो है फ्लाइट मोड लगा के ऑन ऑफ कर लेना है, मतलब ठीक है। फ्लाइट मोड लगाने के बाद आप ट्राई करिए, अगर सेंड होता है तो ठीक है, तब भी नहीं सेंड हो रहा है तो आपको करना क्या है, आप होम कर लीजिए और होम करने के बाद आप चले जाइए फ़ोन की सेटिंग्स में। सेटिंग्स में जाने के बाद यहाँ पे आपको नीचे की ओर स्क्रॉल करना है और आपको एक ऑप्शन दिखेगा ऐप्स का। आपका दूसरा फ़ोन होगा तो आपके में हो सकता है ऐप मैनेजमेंट या फिर ऐप मैनेजर उस टाइप से दिखा रहा हो। तो यहाँ पे हम ऐप्स पर क्लिक करते हैं। ऐप्स पर क्लिक करने के बाद आपको मैनेज ऐप्स पर क्लिक करना है और उस पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको ऐप्स की लिस्ट दिख जाएगी। यहाँ पर आपको व्हाट्सएप ढूंढ लेना है, ठीक है। तो आप व्हाट्सएप यूज़ करते हो चाहे व्हाट्सएप बिजनेस, दोनों में अगर आपका किसी में भी नहीं सेंड हो रहा है, दोनों में एक ही वही सेटिंग करनी होती है, ठीक है। तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल हम आपको व्हाट्सएप बिजनेस में करके दिखा रहे हैं, बट अगर आपको व्हाट्सएप में नहीं सेंड हो रहा है आपका तो आप व्हाट्सएप पर क्लिक करके करिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको करना क्या है, जैसे ही व्हाट्सएप पे क्लिक करेंगे आपको इस टाइप का इंटरफेस मिलेगा और यहाँ पर आपको एक दिखेगा ऑप्शन डाटा यूसेज का, आप इस पर क्लिक करिए और इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे नीचे दो तीन ऑप्शंस दिखेंगे, एक तो मोबाइल डाटा का और एक वाईफाई का। तो आपको ये तीनों ऑन कर देने हैं। बाय डिफ़ॉल्ट ये ऑन ही रहते हैं, हो सकता है आपसे गलती से ऑफ हो गया हो तो आपको ये क्लिक करके ऑन कर देना है। तीनों आप ऑन कर दीजिए ताकि किसी से भी चलाएं तो आपका पीडीएफ सेंड हो। उसके बाद आप बैक कर लीजिए और आप यहाँ पर जो है सेंड करके देखिए, अगर जाने लगता है तो ठीक है। फॉर एग्जाम्पल आप देख सकते हैं यहाँ पे चला गया, लेकिन अगर आपके में पीडीएफ फाइल जो है वो सेलेक्ट ही नहीं हो रही है, आप जब डॉक्यूमेंट पे क्लिक करते हो तो इस टाइप से दिखा रहा है, तो आपको क्या करना है, या तो आप यहीं पर कंटिन्यू पर क्लिक करिए और कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो आपसे परमिशन पूछेगा, आप यहाँ पे अलाउ पर क्लिक कर दीजिए। अलाउ कर देंगे तो आप यहाँ पे कोई भी डॉक्यूमेंट सेलेक्ट कर सकते हैं उसके बाद। या फिर आपको क्या करना है, आप यहीं पे ऐप इन्फो में ही आपको ऐप परमिशंस का ऑप्शन दिखेगा, आप इस पर क्लिक करिए और इस पर क्लिक करने के बाद आपको फाइल्स एंड मीडिया पर क्लिक करके अलाउ कर देना है। अभी हमने वहाँ से अलाउ कर दिया इसीलिए यहाँ पे अलाउ दिखा रहा है। तो आप दोनों में से किसी भी तरह से कर सकते हैं। उसके बाद आप बैक कर लीजिए और इसके अलावा आपको अपना व्हाट्सएप भी जो है वो अपडेट कर लेना है। आप व्हाट्सएप गूगल प्ले स्टोर पर जा करके सर्च कर लीजिए और यहाँ पर जब आप व्हाट्सएप सर्च करेंगे तो आपको जो है दिख जाएगा इस टाइप से। आपके में अगर अपडेट आया है तो आप अपडेट कर लीजिए और उसके बाद जब भी आप WhatsApp Par PDF send करेंगे तो आपके में सेंड होगा। अगर वीडियो से हेल्प हुई हो तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन को प्रेस। ऐसे ही और भी वीडियोस देखने के लिए मैं मिलता हूँ आपसे एक और न्यू वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।